तो आप किसी बीमारी से परेशान हैं, वो चाहे कोई भी बीमारी हो सकती है, जैसे कि आप कोई डॉक्टर के पास गए होंगे तो आपको fatty liver, diabetes, acidity, hair fall, infertility, joints pain, पेट की बीमारी, कॉन्स्टिपेशन, ऐसे लेके बहुत सारी बीमारियां हैं। वैसे तो बात करें तो बीमारियां अनलिमिटेड है। तो आपको कोई बीमारी हो गई या कुछ शरीर में तकलीफ हो रही थी और आपने सोचा कि चलो अब ना थोड़ा आयुर्वेद ट्राई करके देखते हैं कि भाई आयुर्वेद भी बहुत सारे इलाज लोग कराते हैं और आजकल मार्केट में तो आयुर्वेद का नाम भी चल रहा है, तो चलो किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाते हैं और आयुर्वेदिक इलाज करा कर देखते हैं कि फ़ायदा होगा कि नहीं। पर अगर आपको आयुर्वेद इलाज कराना है तो ये पांच चीज़ें आप ध्यान में रखिए, वरना आयुर्वेद इलाज कराना आपके लिए बिल्कुल भी फ़ायदेमंद नहीं है। केवल और केवल आपका टाइम, पैसा और एनर्जी बर्बाद होगी। तो वो पांच चीज़ें कौन सी है जानेंगे आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra, मैं आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूं और मुंबई में प्रैक्टिस करता हूं। और आज हम बात कर रहे हैं वरना आयुर्वेदिक इलाज मत कराना। अब ऐसी क्या चीज़ें हो गई कि आयुर्वेदिक इलाज मत कराना। देखिए, जब आपको कोई भी बीमारी या तकलीफ होती है तो आप चाहते हो कि जिस भी आप डॉक्टर के पास जाए वो एक अच्छा डॉक्टर हो, उसको आयुर्वेद की, उसको मेडिसिन्स की, आयुर्वेदिक जो खान पान है, बीमारी की, उन सारी चीज़ों की अच्छी खासी जानकारी हो, या जिसको कि हम आयुर्वेद में गुण बोलते हैं। तो आयुर्वेद में हर चीज़ के गुण बोले हैं, क्वालिटीज़ बोली हैं। तो आप भी चाहते हो कि एक अच्छा क्वालिफाइड क्वालिटी वाला डॉक्टर आपको मिले जो आपकी तकलीफ ठीक कर दे। वैसे ही जैसे कि आयुर्वेद में डॉक्टर्स की कुछ क्वालिटीज़ लिखी है, वैसे ही मेडिसिन्स की या जो क्लिनिक में जो उनके अटेंडेंस होते हैं जिसको परिचारक बोलते हैं उनकी, और रोगी जिसको तकलीफ है पेशेंट, उनकी भी कुछ क्वालिटीज़ बोली हैं। तो सबसे पहले अगर वो चार क्वालिटी आपके अंदर है तो ही आप आयुर्वेदिक इलाज कराइए, वरना आयुर्वेदिक इलाज आपको नहीं कराना चाहिए। तो वो चार क्वालिटीज़ है कौन सी, तो इसके बारे में वाग्भट जी बोलते हैं आढ्य रोगी। सबसे पहली क्वालिटी वो बोलते हैं कि रोगी के पास पैसे होने चाहिए। आप बोलोगे आ गए लूटने के लिए, बस घुमा फिरा के पैसों की बात। आयुर्वेद में या दुनिया का कोई भी इलाज हो, जब आप ट्रीटमेंट कराने जा रहे हो तो वहाँ जो भी बेसिक मेडिसिन्स लगती है या जो भी सपोर्ट सिस्टम लगता है उन सब के लिए पैसे लगते हैं। तो अगर आप सोच रहे हैं कि बस आयुर्वेद में तो केवल हल्दी, त्रिफला, ये दो पाँच रुपए का चूर्ण चटनी देते होंगे, तो ऐसा नहीं है। आयुर्वेद में भी गोल्ड से लेकर जैसे कि स्वर्ण भस्म है, ताम्र भस्म है, ऐसे से लेके बहुत सारे टाइप वेराइटीज़ की मेडिसिन्स होती हैं, या फिर जैसे पंचकर्म जैसे ट्रीटमेंट है, उनमें पैसे या उनमें खर्चे लगते हैं। तो अगर आप मेंटली रूप से उस खर्च के लिए रेडी हो तो ही आपको ट्रीटमेंट कराना चाहिए, वरना आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए नहीं है। दूसरी क्वालिटी वाग्भट जी बोलते हैं भीषक वश्य। भीषक वश्य मतलब जो डॉक्टर है उसकी बात मानने वाला पेशेंट।
अब कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं या कई लोग ऐसे होते हैं कि ठीक है ये डॉक्टर लोग तो कुछ भी बोलते रहते हैं, हम अपने मन का करेंगे या हम डाइट फॉलो नहीं करेंगे, आप बस हमें गोली दे दो और उस गोली से कुछ चमत्कार कर दो, ठीक। या किसी पेशेंट्स को बोला गया है कि भाई आपको रोज़ सुबह उठ के तेल मालिश करनी चाहिए, हमारे पास टाइम नहीं है, हम तेल मालिश नहीं करेंगे, ऐसे करके बहुत सारे लोग बोलते हैं। तो अगर आपको डॉक्टर की बात सुननी नहीं है, डॉक्टर की बात माननी नहीं है, डॉक्टर ने जिस हिसाब से आपको डाइट, लाइफस्टाइल या कुछ भी खान पान दिया है, कुछ आदतें बोली हैं कि भाई एटलीस्ट आप 20 मिनट डेली व्यायाम कीजिए, वो चीज़ें आप नहीं करने वाले, घुमा फिरा के डॉक्टर की चीज़ें अगर आप फॉलो नहीं कर सकते तब आयुर्वेद का इलाज आपको नहीं कराना चाहिए। तीसरी चीज़ें बोली है ज्ञापक। ज्ञापक अर्थात जिसको कि अपनी बीमारी के बारे में जानकारी हो। बीमारी के बारे में जानकारी मतलब ये नहीं कि fatty liver है तो आप fatty liver की पूरी पैथोलॉजी और ये सब याद कर रहे हैं। एटलीस्ट आपको जो तकलीफ है वो तकलीफ आप ठीक से किसी पेपर पे लिख लीजिए। बहुत बार कैसा होता है कि एक पेशेंट जाता है डॉक्टर के पास, आधी अधूरी हिस्ट्री बताते हैं कि नहीं मुझे तो कभी जॉन्डिस हुआ ही नहीं था, या नहीं मुझे तो कभी कोई ऑपरेशन कराना नहीं पड़ा, मैं कभी हॉस्पिटल नहीं गया। और इलाज होने के सात दिन बाद या जब घर लेकर दवा पहुंच जाते हैं तब बोलते हैं कि अरे मैं तीन चार चीज़ें बताना भूल गया। इस तरह की चीज़ें करना ना तो उस पेशेंट के लिए अच्छा है ना ही डॉक्टर के जो आपको प्रिस्क्राइब, क्योंकि आप जो हिस्ट्री बताएंगे उसके आधार पे ही आयुर्वेद की कोई भी दवा या डाइट वो सब डिसाइड होती है, डेफिनेटली चेकिंग करने के बाद ही। तो वो चीज़ें अगर आप घर पर जाकर आधी चीज़ें बोलेंगे और फिर सोचेंगे कुछ दवा या डाइट चेंज हो जाए, तो वो ना आपके लिए अच्छा है ना डॉक्टर के लिए। इसलिए आप जब भी किसी आयुर्वेदिक क्लिनिक जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको जो जो प्रॉब्लम है वो प्रॉपर आपके पॉइंट्स लिख कर जाइए ताकि आप सारी चीज़ें अच्छे से वहाँ पर बता सकें। और चौथी चीज़ वाग्भट जी बोलते हैं कि पेशेंट के पास होनी चाहिए, कि पेशेंट के गुणों में बोली है कि ये क्वालिटी है तो ही उस पेशेंट को ट्रीटमेंट देना चाहिए, वो है सत्ववान। सत्ववान अर्थात अब कोई भी ट्रीटमेंट कराते हैं तो उसमें कुछ तकलीफें या कुछ सुख दुख आते ही हैं। जैसे कि आपको रोज़ सुबह दस बजे उठने की आदत है, अब आयुर्वेद में ऐसे बोला गया है कि दिन में सोने से आपके शरीर की तकलीफें बढ़ जाएगी, कफ पित्त बढ़ जाएगा। सपोज कि आपको मोटापा है या फिर चर्म रोग है और आपको आदत है सुबह दस बजे सो के उठने की और दोपहर में दो घंटे और सोने की, ठीक। तो आयुर्वेद बोलता है कि भाई अगर आप दिन में सोओगे तो आपका मोटापा बढ़ेगा, आपका चर्म रोग बढ़ेगा, कोलेस्ट्रॉल कोलेस्ट्रॉल जो कुछ तकलीफ है या कफ पित्त के जो भी रोग है, चर्म रोग ये सब है, वो आपके बढ़ जाएंगे। अब कोई अगर ऐसे पेशेंट बोले कि नहीं मैं तो भाई सोऊंगा, या फिर मैं अगर सोऊं नहीं ना तो मुझे मज़ा नहीं आता है, या कोई डॉक्टर ने आपको बोला है कि भाई उठ के आपको व्यायाम करना है, या जैसे हमने कुछ पेशेंट्स का पंचकर्म किया था तो उनमें उनको वमन बोला था, तो डेफिनेटली बात है जब आप वमन थोड़ा सा करते हैं तो आपको बार बार काढ़ा पीना पड़ता है।
कोई कई लोगों को पसंद नहीं होता वो काढ़ा पीना, पर ये सारे जो दुख या जो कोई तकलीफ़ें हैं या व्यायाम किसी को करना पसंद नहीं है फिर भी करने की ज़रूरत है, डॉक्टर ने बोली है, तो उन सुख दुखों को अगर आप अच्छे से हैंडल कर सकते हैं तो ही आयुर्वेद का इलाज लीजिए, ऐसा बोलना है वाग्भट जी का। इसका शब्द का मतलब होता है सत्ववान। तो ये कुछ क्वालिटीज़ अगर आपके अंदर है तो आप आयुर्वेद का इलाज कराइए या फिर आयुर्वेद के किसी भी सेंटर पे जाइए। इसके अलावा मुझे भी कुछ चीज़ें लगती है, अगर आप में से कोई हमारे क्लिनिक में आके ट्रीटमेंट कराना चाहता है तो इन कंडीशंस का आप ध्यान रखिए तो ही आप इलाज कराइए, वरना आपका और हमारा दोनों का टाइम, पैसा, एनर्जी दोनों बर्बाद होगा। सबसे पहली चीज़, अगर आप आयुर्वेदिक क्लिनिक या हमारे क्लिनिक में इसलिए आ रहे हो क्योंकि आपको दवा का नाम चाहिए, तो प्लीज़ आप ट्रीटमेंट मत कराइए। जी हाँ, पिछले कुछ ऐसे इंसिडेंट हुए हैं जिसके कारण ये शब्द हमें बोलने पड़ रहे हैं। अब हमारे दस हज़ार से ज़्यादा पेशेंट्स हैं, कई पेशेंट्स ऑनलाइन हैं, कई पेशेंट्स क्लिनिक से दवा लेके जाते हैं। ऑनलाइन जो पेशेंट्स होते हैं उनमें से कुछ लोग बोलते हैं कि हमें बाहर की कंपनियों की जो बनी बनाई दवाइयाँ आती हैं उनके नाम बोल दो, तो हम उनको ऑनलाइन कंसल्टेशन में वो बोल देते हैं। क्लिनिक में हमारे जो भी पेशेंट्स आते हैं उनको हम दवाइयाँ खुद से कॉम्बिनेशंस बनाकर देते हैं। तो कई पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको ये जानना होता है कि इसके अंदर आपने क्या डाला है वो हमें जानना है, तो हम हमारी दवाइयों के नाम डिस्क्लोज नहीं करते। अब आप बोलोगे अच्छा आप छुपा रहे हो, कुछ मिलावट कर रहे हो, ऐसे कर रहे हो, ऐसे कर रहे हो। आपको ऐसे डाउट है, आप जो भी आपकी लैब होगी मेडिसिन की, उस लैब में जाके आप चेकअप करा सकते हैं। कुछ भी अगर हमारी दवा में फॉल्ट आता है तो आपको पूरे के पूरे पैसे रिटर्न हो जाएंगे। अब हम दवा के नाम क्यों नहीं बताते उसकी बात करते हैं। जैसे कि एक दो पहले ऑनलाइन कंसल्टेशन पेशेंट के बारे में मैं बोलता हूँ। कुछ पेशेंट्स हैं जिनको कि एसिडिटी की तकलीफ़ थी और बहुत सारी तकलीफ़ें थी, तो मैंने ऑनलाइन कंसल्टेशन में उनको लिखकर भेजा कि आपको पथ्यादि क्वाथ 20 एम एल सुबह शाम खाने के बाद 20 एम एल पानी के साथ लेना है। अब पथ्यादि क्वाथ जो बाहर दवा मिलती है उसके ऊपर, मतलब वो दवा के नाम के जस्ट नीचे लिखा होता है शीर्षुल या सिर दर्द की दवा। तो उन पेशेंट्स के आर्ग्यूमेंट चालू हो जाता है कि आपने ये क्या दवा दी दी, ये तो सिर दर्द की दवा है, मुझे तो सिर दर्द है ही नहीं, मुझे तो एसिडिटी है, आपने सिर दर्द की दवा काहे को दे दी। तो इसमें ये होता है कि आपको पहली बात आयुर्वेद पता चलता नहीं, इसमें आपकी भी गलती है नहीं। जैसे कि जो पढ़ाई मैंने की है एम डी, एम डी ayurveda, तो हमें आयुर्वेद में एमडी डॉक्टर बनने के लिए आठ साल पढ़ाई करनी पड़ती है, साढ़े पाँच साल B A M S degree के लिए और फिर उसका एंट्रेंस क्लियर करने के बाद तीन साल एमडी की पढ़ाई करने के लिए। तो आठ साल पढ़ने के बाद जो हमें समझ में आया है हम वो आपको दस या पाँच मिनट में उतने का उतना ज्ञान समझा दे, ये पॉसिबल भी नहीं है। आयुर्वेद की एक दवा मल्टीपल डिसऑर्डर्स पे काम करती है। अब जैसे कि कुछ लोगों को अगर हम आरोग्यवर्धिनी लिख के देते हैं तो आरोग्यवर्धिनी मतलब समझते हैं आपने तो लीवर की दवा दे दी, मुझे तो लीवर में कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं, मुझे तो एसिडिटी हो रही थी या मुझे खुजली हो रही थी तो आरोग्यवर्धिनी क्यों दी। अब आरोग्यवर्धिनी अलग अलग तरीके से हम यूज़ करके सौ से ज़्यादा डिसऑर्डर्स ठीक कर सकते हैं। या कई लोगों को लगता है त्रिफला मतलब केवल पेट साफ करने की दवा, तो बोलते हैं मुझे तो पेट अच्छे से साफ हो रहा था, आपने मुझे त्रिफला क्यों दे दिया। तो इससे होता यह है कि आपको आयुर्वेद की वो दवाइयों के बारे में ज्ञान होता नहीं और आप आर्ग्यूमेंट करते हैं, जिससे कि आपका टाइम और एनर्जी और हमारा भी टाइम और एनर्जी ख़राब होता है। तो अगर आपको हमारी दवाइयों के इंग्रेडिएंट्स जानने हैं तो हम अपने दवा के इंग्रेडिएंट्स नहीं शेयर करते। आपको डाउट है आप लैब में जाके सैंपल दे सकते हैं, कुछ भी अगर उसमें फॉल्ट आता है तो हम आपको पैसा आपका पूरे का पूरा रिटर्न दे देंगे। बट अगर आपको ट्रस्ट है तो ही आप दवाइयाँ लीजिए, केवल उसके नाम जानने के लिए और गूगल पे जाके सर्च करने के लिए। जैसे कि सौंफ, आप सौंफ डाल दो गूगल पे, आज भी सौंफ को ठंडा बोला जाता है, बट सौंफ का नेचर आयुर्वेद में गर्म है। दही, बहुत सारे लोग को लगता है दही ठंडा है, दही रोज खाना चाहिए, आयुर्वेद में दही को गर्म बोला है, रोज खाने को मना बोला है। सो, अगर आपको ट्रस्ट है तो ही वैसा आप हमारे यहाँ से दवा लीजिए या इलाज कराइए, अदरवाइज यहाँ पे आना या आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट कराना आप अवॉइड कीजिए। नंबर टू, अगर आपको खुद का दिमाग लगाना है तो आप आयुर्वेदिक इलाज या हमारे क्लिनिक पे ट्रीटमेंट मत कराइए। अब ये खुद के दिमाग वाली क्या बात हुई? खुद का दिमाग मतलब समझिए कि दो पेशेंट आए हैं और दोनों पेशेंट को घुटने दर्द की तकलीफ है, तो एक पेशेंट को हमने बोला कि आपको ना घर पे जाकर ये ये तेल, जैसे बला गुड़ुच्यादि, बला अश्वगंधादि या कोई भी एक जो तेल है वो ते, पिंड तेल है, कर्पूरादि तेल है, उन तेल से आपको मालिश करनी है, ठीक। अब दूसरा पेशेंट था, उसको हमने बोला कि आपको तेल बिल्कुल भी शरीर पे नहीं लगाना है। ऐसा होने पर अगर कोई वहाँ पे आर्ग्यूमेंट करने लग जाए कि क्यों नहीं तेल लगाना है, आप तो बोलते हो कि दर्द वात के कारण है, तो दर्द तो मुझे भी है, तो फिर मैं तेल क्यों ना लगाऊं, तो आप आयुर्वेदिक इलाज मत कराइए। क्यों? क्योंकि आयुर्वेद में दर्द वात के कारण होता है, जी हाँ, बट वात की बहुत सारी कंडीशंस बोली है, ठीक। वात क्षयात्मक मतलब वात ने अगर डीजनरेशन किया है तो वो एक अलग कंडीशन है। वात को अगर किसी चीज़ ने ब्लॉक की है, जैसे कि कई बार हमारे पास एसिडिटी के पेशेंट आते हैं जॉइंट्स पेन लेके, तो ऐसे पेशेंट को जिसमें ऑलरेडी कफ और पित्त बढ़ा हुआ है और उसने वात को ब्लॉक करके रखा है, अगर वो सोचेगा ठीक है मुझे तो दर्द है तो मैं दो चम्मच तेल पीना चालू कर देता हूँ, उसकी तकलीफ बढ़ जाएगी। तो बेटर कि अगर आपको ठीक होना है तो आपका गोल जो है वो ठीक होना होना चाहिए, बजाय कि खुद का दिमाग लगा के आर्ग्यूमेंट करना या फिर ये क्यों नहीं किया वो क्यों नहीं किया उसके ऊपर। नंबर तीन, अगर आपको बीमारियों का नाम जानना है तो आप आयुर्वेदिक इलाज मत कराइए या आयुर्वेद के क्लिनिक पर मत आइए। जी हाँ, आप बोलेंगे बीमारी के नाम में क्या तकलीफ है। देखिए, आयुर्वेद का जो शास्त्र लिखा गया है वो लिखा गया है दोषों के ऊपर। ये दोष क्या होते हैं? वात, पित्त।
और कफ, ये तीन दोष होते हैं, ठीक। इन तीन दोषों के ऊपर ही पूरे का पूरा आयुर्वेदिक शास्त्र है, क्योंकि दोष धातु मला मूलम ही शरीरम ऐसे करके कहा गया है कि बीमारियां सबकी सब शरीर में होती हैं, सिर से लेके पैर तक बीमारी यहीं पे होगी होगी। अब आपका शरीर बना किससे है? दोष, धातु और मल। तीन दोष होते हैं, वात पित्त कफ, सात धातुएं होती हैं, रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र, और तीन मल होते हैं, श्वेत मूत्र पुरुष। इन सारे कॉम्बिनेशन से ही हमारा शरीर बना है। जब ये, जब इनका बैलेंस बिगड़ जाएगा, ये ऊपर नीचे हो जाएंगे, तब आपको शरीर में रोग होगा। अब वो रोग कोई भी हो सकता है, ठीक। आयुर्वेद कभी भी नाम को एंटरटेन नहीं करता, क्योंकि कई पेशेंट आते हैं कि मुझे कौन सा सोराइसिस है, या फिर मुझे कौन सी एसिडिटी है, मुझे कौन सा चर्म रोग है, मुझे कौन सा fatty liver है। तो आयुर्वेद का कभी भी एंटरटेनमेंट नाम को लेकर नहीं है। आप दुनिया का कोई भी बीमारी लेकर आइए, वो चाहे कोरोना हो, वो चाहे कैंसर हो, चाहे कॉन्स्टिपेशन हो, एसिडिटी हो, कुछ भी हो, हम उसमें से उन बीमारी के नाम को एक परसेंट भी इंटरटेन नहीं करेंगे, चाहे वो ब्लड प्रेशर हो, डायबिटीज़ हो। हम केवल और केवल आयुर्वेद में वात, पित्त और कफ इनका ही इलाज करते हैं। अब जैसे कोई पेशेंट आए, वो बोले कि मुझे एसिडिटी है, अब केवल उस एसिडिटी को सुन के हमने चार दवाइयाँ दे दी, ये आयुर्वेद नहीं है। आयुर्वेद में सबसे पहले आपकी हिस्ट्री ली जाएगी, आपके सिम्टम्स पूछे जाएंगे, आपकी दिनचर्या पूछी जाएगी और उसके आधार पर डिसाइड किया जाएगा कि आपको जो एसिडिटी है वो कफ के कारण होने वाली एसिडिटी है, पित्त के कारण है कि वात के कारण है, या कंबाइंड है कि कफ पित्त कंबाइंड होकर एसिडिटी कर रहे हैं, ऐसे करके। जैसे कि सपोज कोई पेशेंट है जो कि रोज़ दही खाता है, दिन में सोता है, ठीक, और बहुत ज़्यादा दूध वूध लेता है, व्यायाम नहीं करता, ऐसे पेशेंट को जो एसिडिटी होगी वो कफ पित्त की होगी, उसकी दवाइयाँ टोटली अलग होगी। और कोई पेशेंट है जो धूप में घूमता है, मिर्ची खाता है, तीखा नमक बहुत ज़्यादा खाता है, ऐसे पेशेंट की एसिडिटी पित्त की एसिडिटी होगी, उसकी दवाइयाँ अलग होंगी। और कुछ पेशेंट हैं जो बोलते हैं कि जब बारिश होती है या मैं ट्रैवलिंग कर लेता हूँ तब मुझे तकलीफ़ें ज़्यादा होती है, तो ऐसे या ढकार बहुत ज़्यादा आती है, सौ सौ दो सौ दो सौ बार, ऐसे पेशेंट की एसिडिटी वात की एसिडिटी होगी। तो एसिडिटी भी जो हम ट्रीट कर रहे हैं, नाम एक है पर उसके पीछे का दोष इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको नाम जानना है कि भाई मुझे मेरी बीमारी का नाम बताओ तो ही मैं इलाज कराऊंगा, तो ऐसे में आपको आयुर्वेदिक इलाज और आयुर्वेदिक डॉक्टर या क्लिनिक उनसे बच के रहना चाहिए, क्योंकि हम आयुर्वेद में दोषों का ट्रीटमेंट करते हैं, बीमारियों के नाम का नहीं। और लास्ट दो कंडीशंस, अगर आप डॉक्टर की बात नहीं मान सकते, मतलब डाइट फॉलो नहीं कर सकते, आप चाहते हो कि मैं दही खाता रहूँ, उड़द खाता रहूँ, तिल गुड़ पिज़्ज़ा पनीर बर्गर और चाय चपाती पराठा वड़ा पाव समोसा कचौरी ढोकला इडली ये सब मैं खाऊं और मेरी एसिडिटी चर्म रोग ठीक हो जाए, तो सॉरी, हमारे पास आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं जो दोषों को ठीक करती हैं। हम कोई चमत्कार करने नहीं बैठे हैं कि बस दो गोली खा लो और आपकी पूरी ज़िंदगी पलट जाएगी, तीन दिन के अंदर ज़िंदगी बदल जाएगी। आयुर्वेदिक साइंस है, हम आयुर्वेद में ऐसे नहीं करते। लास्ट चीज़, अगर आपके पास पेशेंस नहीं है तो आप आयुर्वेदिक इलाज मत कराइए। आप बोलेंगे हाँ वो बात तो सही है, आयुर्वेद में बहुत टाइम लगता है ना, आयुर्वेद धीमे काम करता है। जी नहीं, आयुर्वेद बहुत फास्ट काम करता है। तकलीफ यह है कि पेशेंट आयुर्वेद के पास आते ही तब है जब उन्होंने शरीर का सत्यानाश कर लिया हो। जैसे कि आज सुबह मेरे पिताजी के नंबर पे एक का फ़ोन आया, वो बोले कि एक व्यक्ति है जिनका लंग्स पूरा डैमेज हो गया है, उसके लिए कोई आयुर्वेदिक दवा है क्या? तो मैंने मन में सोचा कि जब लंग्स थोड़ा बहुत बचा कुचा होता तो हम आयुर्वेद करते, अब लंग्स पूरा चला गया है। वो एक यहाँ के मुंबई के बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, वहाँ पर गए, उन्होंने बोला दो लाख रुपया पर डे का लगेगा, इस लेवल का उनका लंग्स डैमेज है। ठीक, तो आपको डायबिटीज़ है, आपको ब्लड प्रेशर है, आपको स्किन डिसऑर्डर है, एसिडिटी है, और वो कब से है? दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस पच्चीस साल से। ठीक, और आप सोच रहे हैं कि बस कोई दवा दे दो जो कि सात दिन के अंदर सारे के सारे घुटने दर्द, कमर दर्द ठीक कर देंगे। तो ये सारी जो बातें हैं ना जो YouTube पे या सोशल मीडिया पे करते हैं, उन्हीं तक अच्छी लगती है कि बस एक दिन में घुटना दर्द गायब, और एक रात में ये तेल लगा लो, इतने बाल बड़े होंगे कि सुबह कटाना पड़ेगा। ये थंबनेल्स तक के लिए ठीक है। रियल लाइफ में जब आप ट्रीटमेंट कराने आते हो तो अगर आपकी बीमारी तीन साल पुरानी है तो डेफिनेटली आपको एक या डेढ़ साल का टाइम देना ही पड़ेगा विथ प्रॉपर डाइट और मेडिसिन। तो आपके पास पेशेंस नहीं है, आपको ऐसा चाहिए क्विक फास्ट, हर चीज़ तुरंत चाहिए, तो आयुर्वेद पेशेंस का एक ट्रीटमेंट है। ठीक, जैसे आम का जो फल है वो गर्मी के ही मौसम में आता है, कोई बोलेगा कि मुझे मस्त ठंडी में दिसंबर के मौसम में आम पका हुआ ला कर दो, चालू तरीके से या कुछ भी केमिकल वेमिकल मिलाकर वो हो सकता है, पर रियल आम जैसे गर्मी के मौसम में ही आते हैं, वैसे ही आयुर्वेद में पेशेंस अगर आपके पास नहीं है तो आपको आयुर्वेद अवॉइड करना चाहिए। अब आप बोलेंगे इतना सारा प्रवचन क्यों? इतना सारे प्रवचन इसलिए क्योंकि पेशेंट की जो क्वालिटी उसके लिए कहा गया है वैद्य वाक्यस्थ, कि जो वैद्य शब्द बोलता है आप उसको फॉलो करोगे तो तो आयुर्वेद का मतलब है। ये वीडियो इसलिए था क्योंकि पिछले कुछ, वैसे हमारे दस हज़ार से ज़्यादा पेशेंट है, हार्डली ऐसे चार या छः कुछ पेशेंट्स होंगे जिनका कुछ ऐसे कमेंट आता है आपने हमें क्या दवा दी, वो दवा के अंदर हमें तो नाम नहीं पता, हमारे शरीर के साथ क्या हो रहा है, कुछ कमेंट्स आते हैं। इसलिए इस तरह की चीज़ें पहले से क्लियरिफाइड कर देना ज़्यादा ज़रूरी है ताकि पेशेंट और डॉक्टर के बीच में क्लैशेस ना हो। तो जैसे आप चाहते हो कि एक डॉक्टर पढ़ा लिखा अच्छे से समझदार हो, जिसको आयुर्वेद की पूरी जानकारी हो, दवाइयों की पूरी जानकारी हो, पेशेंट की हिस्ट्री लेना आता हो, डायग्नोसिस करना आता हो, ट्रीटमेंट करना आता हो, आप चाहते हो जैसे कि एक क्वालिफाइड अच्छा डॉक्टर हो, वैसे ही एज अ पेशेंट अगर आप ठीक होना चाहते हैं तो आपके अंदर भी कुछ बेसिक क्वालिटीज़ होनी चाहिए एज अ पेशेंट्स की। बस हमारे पास पैसे हैं, हम कुछ भी ऐसे पच्चीस तीस हज़ार फेंकेंगे और हम ठीक हो जाएंगे, तो ऐसा रियल लाइफ में होता नहीं। और आपको अगर आयुर्वेद की दवाइयों के नाम चाहिए, आपको आयुर्वेदिक बीमारियों के नाम चाहिए, तो आयुर्वेद में इस तरह का ट्रीटमेंट कराना आपको अवॉइड करना चाहिए। आप कोई और पैथी ट्राई करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो ये तो था वरना आयुर्वेदिक इलाज मत कराना, उसके ऊपर एक्सप्लेनेशन। और आप अगर आपके मन में कुछ ऐसे आयुर्वेद को लेकर डाउट है तो कमेंट करके आप पूछिए, आपके कमेंट के आधार पर हम आपको उस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।